हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करेंगे लूसेंट साइंस के मॉक टेस्ट का सेट नंबर 3। अगर आपने इससे पहले के बाकी के दो सेट्स को नहीं देखा है तो जाकर के ज़रूर देखिए, जिसमें हम लोग रोज़ाना 25 MCQ को कवर करते हैं, साथ ही साथ उनका एक्सप्लेनेशन भी देखते हैं, जो कि आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक द्रव बूंद की प्रकृति गोलाकार लेने की होती है, जिसका कारण क्या होता है। एक द्रव की प्रकृति गोलाकार लेने की होती है, जिसका कारण होता है पृष्ठ तनाव। ठीक है, पृष्ठ तनाव अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए, पृष्ठ तनाव से सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि इसका एसआई मात्रक क्या होता है। तो पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक हम अगर निकालना चाहें तो देखिए, जो सरफेस टेंशन होता है वो क्या होता है कि फोर्स अपॉन में एल होता है। ठीक है, तो हम यहाँ पे फोर्स की देखें तो क्या होता है, आपको पता है न्यूटन और लंबाई की मीटर, यानी कि कहने का मतलब कि न्यूटन प्रति मीटर इसका ऐसा यूनिट होता है, ये ध्यान रखेंगे। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि द्रव का ताप बढ़ाने पर उसके पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो पृष्ठ तनाव घट जाता है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है कि किसी वस्तु का ताप किसका सूचक है। किसी वस्तु का ताप किसका सूचक है, तो करेक्ट आंसर होगा कि उसके अणुओं के औसत गतिज ऊर्जा का। ऑप्शन हम यहाँ पे डी को टिक करेंगे। यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि किसी वस्तु का ताप उस वस्तु की आंतरिक गतिज ऊर्जा का सूचक होता है, और आंतरिक गतिज ऊर्जा का मतलब क्या हुआ कि अणुओं के गति के कारण निकाय में उपस्थित ऊर्जा को आंतरिक ऊर्जा कहा जाता है, ये ध्यान रखेंगे। थर्ड क्वेश्चन क्या है, अगला प्रश्न ये कह रहा है कि भाप से हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उबलते जल से। बताइए, अगर कोई व्यक्ति भाप से जलता है तो उसको काफ़ी ज़्यादा कष्ट होता है, जबकि सिर्फ और सिर्फ जल से जलने पे, उबलते जल से जलने की तुलना में। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि भाप में गुप्त ऊष्मा होती है, इस वजह से ऐसा होता है। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि देखिए 100 डिग्री जो पानी होता है, 100 डिग्री जल होता है, इसमें केवल विशिष्ट ऊष्मा होती है, जबकि 100 डिग्री के जो भाप होता है उसमें विशिष्ट ऊष्मा के साथ साथ गुप्त ऊष्मा भी होती है, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा उसमें जलन महसूस होता है। इस वजह से ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित पदों पर विचार करें। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन यहाँ पे सही है। अच्छा, कल कमेंट्स आ रहा था कि क्वेश्चंस को हार्ड कीजिए। अब देखिए, जो लूसेंट में क्वेश्चंस है वही मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ, लेकिन हो सकता है मैं थोड़ा सा इसमें चेंज कर सकता हूँ क्वेश्चंस को तोड़ मोड़ कर। तो अब टफ तो खुद नहीं कर सकता हूँ क्योंकि उसमें जो चीज़ दिया गया उसी को हम आगे बढ़ा सकते हैं। तो देखिए, पहला पॉइंट कह रहा है कि माइकोप्लाज्म सबसे छोटा जीव है, जो कि बिल्कुल सही है, सबसे सूक्ष्म जीव माना जाता है। सेकंड पॉइंट है कि ऐसे जीवधारी होते हैं जिनमें कोशिका भित्ति नहीं होती है, ये पॉइंट्स भी करेक्ट है। तो दोनों के दोनों यहाँ पे सही हो जाता है, C will be correct answer. कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पे नोट डाउन किया, पढ़ सकते हैं कि छोटे आकार के प्लाज्मा को माइकोप्लाज्मा कहते हैं, जिसका आकार हम कह सकते हैं 10 मिलीमीटर के आसपास होता है। माइकोप्लाज्म को विभिन्न तापमान दाब पर उत्पन्न किया जा सकता है और यह तापीय और अतापीय प्लाज्मा हो सकता है। और ऐसे जीवधारी होते हैं जिनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। माइकोप्लाज्म सबसे छोटा या फिर सबसे सूक्ष्म जीव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जड़ें विकसित होती हैं, जड़ें विकसित होती हैं, तो ध्यान दीजिएगा जड़ें जो होती है वो मूलांकुर से विकसित होती है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। गाजर क्या है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि गाजर क्या है। तो ध्यान दीजिएगा गाजर जो होता है हम कह सकते हैं वो एक जड़ होती है। देखिए यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि गाजर, मूली, शकरकंद, शलजम आदि पौधे की जड़ों को भोजन के रूप में हम लोग प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे ये जड़ होता है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और इन सभी पॉइंट्स को याद रखें क्योंकि अक्सर ये पेपर में देखने को मिलता रहता है। ऑक्सीजन जो प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होती है वो कहाँ से आती है? प्रकाश संश्लेषण के दौरान क्या होता है, हरे पेड़ पौधे क्या करते हैं, अपना भोजन तैयार करते हैं। और कैसे तैयार करते हैं, तो हमारे वायुमंडल में जो भी कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं और ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। तो ये ऑक्सीजन जो आता है वो कहाँ से आता है, जल से आता है, यानी ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, ऑप्शन ए। नेक्स्ट वन देखिए, किसकी सुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा होता है? किसकी कुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा होता है? देखिए मिक्सीडीमा के कई सारे कारण होते हैं, जैसे कारण मतलब नहीं, इसके अलग अलग नाम होते हैं। हम पहले अगर बात करें कि ये किस कारण से होता है, तो देखिए सबसे पहले अगर बात करें तो थायराइड ग्रंथि आपको याद रखना है, थायराइड ग्रंथि यानी कि अवटु ग्रंथि यहाँ पे करेक्ट होगा, ऑप्शन डी। और एक्चुअली में होता क्या है कि न्यून क्रिया के कारण, यानी कि थायराइड ग्रंथि की न्यून क्रिया उत्पन्न होने के कारण ऐसा होता है। थायराइड रस की कमी के कारण विभिन्न आयु के विभिन्न लक्षण दिखाई पड़ते हैं। जैसे अगर हम बात करें भ्रूण अवस्था में या फिर शिशु काल में जो बच्चों में ये होता है, इसको हम लोग जड़ मानवता कहते हैं या फिर इसको इंग्लिश में क्रिटिनिज्म कहा जाता है। तो एक्चुअली पेपर में आपको हमेशा क्रिटिनिज्म देखने को ही मिलता है, जो कि फ्रेंड्स एक मिक्सीडीमा का ही एक रूप होता है। जबकि यही चीज़ अगर वयस्क में बात करें तो वयस्क अवस्था में मिक्सीडीमा के नाम से जाना जाता है। तो ये कमी क्या होता है, तो ये हम कमी की बात करते हैं जो थायरॉक्सिन की कमी कह सकते हैं, थायरॉक्सिन की कमी के कारण ही होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन देखिए, इंसुलिन उत्पादित होता है। इंसुलिन जो है वो कहाँ से उत्पादित होता है? तो हम लोगों ने कई बार देखा होगा कि इंसुलिन जो है वो पेनक्रियाज यानी कि अग्नाशय से रिलीज होता है। अग्नाशय में उपस्थित लैंगरहैंस के बीटा कोशिका से ये रिलीज होता है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इंसुलिन की कमी से डायबिटीज़ होता है, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? अच्छा, आगे बढ़ने से पहले ऊपर का एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, बताइएगा जल्दी से कमेंट्स करके कि इंसुलिन की खोज किसने की थी। ठीक है, इंसुलिन की खोज किसने की थी? प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? तो हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट में ही बात किया था कि ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य होता है जबकि प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ होता है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, अनुप्रस्थ होता है। नेक्स्ट वन, एक आदमी एक मीटर से कम दूरी की वस्तु स्पष्ट नहीं देख पाता, वह किस दृष्टि दोष से पीड़ित है? 1 मीटर से कम की दूरी को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाता। देखिए कहने का मतलब ये हुआ, आपको ये चीज़ तो पता हुआ कि सामान्य नेत्र की फोकस दूरी, निकट बिंदु कितना होता है? सामान्य नेत्र की निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर होता है और दूर बिंदु अनंत होता है। तो अगर हम इस दृष्टि से बात करें, अगर वो 1 सेंटीमीटर से कम दूरी को स्पष्ट नहीं देख पाता, यानी कि निकट की वस्तुओं को नहीं देख पा रहा है, तो निकट की वस्तु जब नहीं देख पा रहा तो उसको दूरदृष्टि होगा, तो दूरदृष्टि यहाँ पे करेक्ट आंसर है। और दूरदृष्टि को दूर करने के लिए हम किस लेंस का प्रयोग करेंगे? उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। और इसके जस्ट अपोजिट निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है।
आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं बहती है यदि वे होती हैं। आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं बहती है, ऐसा कब होगा? तो हम कह सकते हैं समान विभव पर। अब ऐसा हम कैसे समझते हैं, देखिए इसको पहले आप एक लाइन इसको पढ़ लीजिए ताकि आपको अच्छे से क्लियरली समझ में आए, उसके बाद मैं आपको फिर से समझाता हूँ। ओम के नियम के अनुसार जो विभव है यानी कि जो V है, धारा I के समानुपाती होता है। आपने ये चीज़ पढ़ा होगा, V समानुपाती I होता है और ये तब जाकर टूटता है V बराबर IR, यानी IR जो यहाँ पे होता है वो एक कॉन्स्टेंट के रूप में आता है। तो हम कहने का मतलब कि अगर V बढ़ेगा तो I भी बढ़ेगा। तो यहाँ पे पढ़िए कि इसके अनुसार यदि विभव समान होगा तो धारा भी समान होती है, यानी अगर ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा और ये घटेगा तो ये भी घटेगा, यानी दोनों एक दूसरे के समान होती है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। इस वजह से कह सकते हैं कि धारा प्रवाहित नहीं होगी। नेक्स्ट पॉइंट, परमाणु के नाभिक में होते हैं। परमाणु के नाभिक में कौन से कण मौजूद होते हैं? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ये मौजूद होते हैं, जबकि हम कह सकते हैं बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉन चक्रण करता है। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है? तो बताइए निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है? तो आलू हम कह सकते हैं आलू जड़ नहीं होता क्योंकि आलू तना के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट वन क्या है? LED का पूर्ण रूप क्या होता है? LED का पूर्ण रूप क्या होता है? तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, LED का पूर्ण रूप होता है light emitting diode. Option A will be correct answer. ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है तो इसको याद रखेंगे, लाइट इमिटिंग डायोड। मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? One of the most important question है। मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग से विकसित होने वाली जो जड़ें होती हैं उनको हम लोग अपास्थनिक मूल कहते हैं। अपास्थनिक मूल, अब यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि अपास्थनिक मूल और इसके अंतर्गत कौन कौन सी चीज़ें आएंगी। जैसे देखिए, जब मूलांकुर के अतिरिक्त पादप के किसी अन्य भाग से मूलें निकलती हैं तो उन्हें हम लोग अपास्थनिक मूल कहते हैं। और जैसे जैसे बाजरा हो गया, ज्वार, घास, बरगद, ये सभी के सभी इसी के अंतर्गत आते हैं, अपास्थनिक मूल के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन की किसी परमाणु के नाभिक का आइसोटॉप वह नाभिक है जिसमें, देखिए आइसोटॉप इंग्लिश वर्ड है लेकिन अगर हिंदी में बात करें तो इसको हम लोग समस्थानिक कहते हैं, ठीक है, समस्थानिक। और इसका एक अपोजिट होता है जैसे हम लोग समभारिक कहते हैं, जिसको इंग्लिश में आइसोबार कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। तो आइसोटॉप में एक्चुअली क्या होता है कि इसमें परमाणु की संख्या तो यानी कि प्रोटॉन की जो संख्या होती है वो समान होती है, प्रोटॉन की संख्या वही होती है, परंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अगर हम समस्थानिक के अगर हम उदाहरण की बात करें तो देखिए हाइड्रोजन के आपको पता है कि तीन समस्थानिक होता है, एक होता है प्रोटियम, दूसरा ड्यूटेरियम और तीसरा ट्राइटियम। तो जो परमाणु संख्या समान, यानी कि परमाणु संख्या सभी के समान, प्रोटॉन की संख्या सभी के समान है, लेकिन जिसका परमाणु द्रव्यमान जो है वो अलग अलग होता है, न्यूट्रॉनों की संख्या अलग अलग होगा। देखिए इसमें पहले इसका हम 2 कर लेते हैं, ये 3 कर लेते हैं, ये ड्यूटेरियम हो गया, ये ट्राइटियम है और ये आपका प्रोटियम है। अब यहाँ पे देखिए प्रोटॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या ही प्रोटॉन की संख्या होता है, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि सभी में 1 है। और न्यूट्रॉन की संख्या कैसे निकालते हैं, अगर हम द्रव्यमान संख्या से प्रोटॉन की संख्या को घटा दें तो हमारा निकल जाएगा न्यूट्रॉन। तो देखिए इसमें 0, इसमें 1 और इसमें 2, यानी कि न्यूट्रॉन की संख्या तो भिन्न हो गई, इस वजह से कहते हैं कि समस्थानिक हमारा ये होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धनायन तब बनता है जब, धनायन तब बनता है जब परमाणु इलेक्ट्रॉन खोता है। और मैं आपको इसके बारे में बहुत पहले ही बताया था। देखिए इसको हम समझते हैं। अगर हम बात करें सोडियम, सोडियम का आप कहें कितना होता है, 11 होता है। और अगर हम बात करें कि इलेक्ट्रॉन धनायन ये तब बनेगा, अब अगर हम इसको Na+ लिखते हैं अगर, तो ये तो आप कहेंगे कि धनायन बन गया, लेकिन अब इसमें परमाणु की संख्या कह सकते हैं या फिर इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो गई, सिर्फ और सिर्फ 10 बचा है। तो ये आपने क्या देखा कि इसने एक परमाणु या फिर कह सकते हैं एक इलेक्ट्रॉन को खो दिया। तो खोने का मतलब यहाँ पे देख सकते हैं परमाणु इलेक्ट्रॉन खोता है तो ये धनायन बना। तो I hope कि आपको ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ऑक्सीकरण एक ऐसी क्रिया है जिसमें, फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और रोज़ाना इसी तरह के एक मॉक टेस्ट के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। ऑक्सीकरण एक ऐसी अभिक्रिया है जिसमें इलेक्ट्रॉन का त्याग होता है, साथ ही साथ ऑक्सीजन का संयोग होता है और साथ ही साथ विद्युत धनात्मक समूह के अनुपात में वृद्धि होती है। यहाँ पे सभी के सभी बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि डायोड वह प्रयुक्ति है जो धारा को, डायोड वह प्रयुक्ति है जो धारा को क्या करता है, एक ही दिशा में प्रवाहित होने देता है। सबसे पहले डायोड के बारे में खोज किसने किया था, तो इंग्लैंड के एक वैज्ञानिक थे जिसका नाम था फ्लेमिंग, और इन्होंने 1904 में सबसे पहले इसके बारे में बताया था। ठीक है, आगे देखिए, लेप्रोसी बेसिलस का आविष्कार किसने किया था। लेप्रोसी बेसिलस एक्चुअली ये इंग्लिश वर्ड हो गया, अगर हिंदी में बात करें इसको हम लोग कुष्ठ रोग कहते हैं, कुष्ठ रोग। और ये जो होता है इसको हम लोग हेंसेन रोग के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि कुष्ठ रोग दिवस कब मनाया था, तो 30 जनवरी को। ठीक है, 30 जनवरी को प्रत्येक वर्ष कुष्ठ रोग दिवस के रूप में मनाया जाता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अनुवांशिक यूनिट अर्थात जीन होते हैं। अनुवांशिक यूनिट जो जीन होते हैं वो कहाँ पे होते हैं, गुणसूत्रों में, यानी कि राइट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन बी गुणसूत्रों में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से कि पीत निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है, बताइए पीत जो है वो निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है।
तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि यकृत। देखिए पित्त, जो पित्त रस होता है वो यकृत से रिलीज होता है, ठीक है, यकृत से रिलीज होता है, जबकि जाकर के जमा कहाँ पे होता है, पित्ताशय में होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये रिपीट हुआ है, इसको याद रखेंगे कि पित्त का जो स्राव होता है वो कहाँ से होता है, यकृत से होता है, जबकि जाकर के ये जमा पित्ताशय में होता है। ठीक है फ्रेंड्स, पित्त किस प्रकार का रस, देखिए पित्त किस प्रकार का रस है, तो एक प्रकार का क्षारीय होता है। तो क्षारीय होने का मतलब इसका पीएच वैल्यू 7 से ज़्यादा होगा, तो पीएच वैल्यू 7.5 से लगभग 8.5 तक होता है, ये ध्यान रखिएगा। तो बस आपको इतना याद रखना। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रुधिर के प्लाज्मा में निम्न में से किसके द्वारा एंटीबॉडीज निर्मित होता है। रुधिर के प्लाज्मा में निम्न में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होता है। एंटीबॉडी जो निर्मित होता है वो कह सकते हैं लिम्फोसाइट के द्वारा निर्मित होता है, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की न्यूमेटाफोर्स यानी कि श्वसन मूल प्रायः मिलते हैं। न्यूमेटाफोर्स श्वसन मूल प्रायः मिलते हैं किसमें, मैनग्रोव पादपों में। देखिए हम इसको अच्छे से समझना चाहें तो मैंने यहाँ पे पूरे अच्छे तरीके से लिख रखा, समझ सकते हैं। मैनग्रोव पौधे अस्थिर भूमि में उगते हैं। इसकी विलक्षण जड़ें इन्हें न केवल स्थायित्व प्रदान करती है बल्कि धाराओं के तेज बहाव और तूफान में भी मजबूती से खड़ा रहती है और इसमें श्वसन के लिए भी सहायता करती है। साथ ही साथ हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि मैनग्रोव पौधे में विशेष श्वसन जड़ों का विकास होता है जिसके माध्यम से ये पौधे ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड आदान प्रदान करते हैं। इन जड़ों को न्यूमेटोफोर्स कहते हैं। यानी कि जब ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड एक दूसरे को आदान प्रदान करते हैं तो इसमें श्वसन मूल डेफिनेटली हो गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे समझ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हम लोगों ने 25 MCQ को कवर किया। I hope कि आप लोगों को ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। रोजाना हम इसी तरह के एक छोटे से वीडियो के बारे में डिस्कस करते हैं 25 MCQ के साथ, जो कि काफ़ी इनफ है। इतना ज़्यादा साइंस में आपको टाइम वेस्ट नहीं करना। हम जहाँ आप इतना करेंगे, अगर 3 महीना इस तरह से चलाते रहे तो सोचिए कि आपके पास करंट नहीं यार, साइंस का कितना अच्छा कलेक्शन हो जाएगा। और मैंने आपको ऑलरेडी एक PDF भी प्रोवाइड कराया था जिसमें 700 प्लस क्वेश्चंस थे, तो I hope कि आपने वो भी पढ़ रखा होगा। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अब बात कर लेते हैं कि क्यूज के बारे में। तो क्यूज के लिए 3 क्वेश्चन है कि पृष्ठ तनाव का SI मात्रक क्या है, साथ ही साथ LED का पूर्ण रूप और थायरोक्सिन की कमी के कारण भ्रूण अवस्था में कौन सा रोग होता है, ये जल्दी से कमेंट्स करके बता दीजिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.